Hi guys, welcome to SEEKHSHA। तो friends, history, social security, computer application, इन पर तो एमसीक्यूज देख ही रहे हैं। polity के ऊपर भी एमसीक्यूज देखने शुरू करते हैं, ठीक है। तो ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पर कवर करने की आपकी कोशिश रहेगी मेरी, और मैक्सिमम एमसीक्यूज करने का ट्राई करेंगे। प्रोसेस वही रहेगा, पांच एमसीक्यूज देखेंगे, ठीक है, हर वीडियो में। polity के भी, Indian Polity बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपके UPSC EPFO के एग्जाम के लिए। तो पांच पांच क्वेश्चन देखते जाएंगे, उनको समझते जाएंगे, पैटर्न समझते जाएंगे, किस तरह से क्वेश्चंस जो है पूछे जा सकते हैं, हेल्प करेगा आपको आपकी फाइनल रिवीजन के अंदर, ठीक है। तो सिस्टम आपको वही फॉलो करना है, क्वेश्चन आएगा, देखना है, सोल्यूशन खुद से पहले निकालने की कोशिश करनी है, उसके बाद उसको जो है अटेम्प्ट करना है, ठीक है। और साथ साथ मेरे साथ लर्न करते हुए जाना है। polity में बहुत सारी चीजें हमें लर्न करनी है और वो चीजें आपने लर्न करते हुए जानी है साथ साथ, उसको पेंडिंग नहीं रखना कि मैं दो दिन बाद लर्न कर लूंगा या कर लूंगी, साथ के साथ वीडियो के साथ साथ लर्न कर लेना है, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन देखो, idea of the rule of law in the Indian constitution is borrowed from. देखो Indian constitution में आप सब जानते हो, आपने पढ़ा है अगर polity, तो Indian constitution जब बना तब हमने बहुत सारी चीजें बोरो करी, इधर उधर से हमने सामान उठाया। उसका कारण क्या था? ऑलरेडी पूरी दुनिया में बहुत सारी कंट्रीज के constitution बन चुके थे, ठीक है। तो उन constitution में से जिस जिस में से जो जो चीजें अच्छी थी ना, हमने वो वो चीजें उठा ली, समझ रहे हो। तो एक पूरी लिस्ट है जो आपको करनी है, क्योंकि किसी कुछ भी पूछा जा सकता है कि ये कहां से लिया, वो कहां से लिया। तो मेनली आज इस वीडियो में हम उ-, उसी चीज के ऊपर टारगेट करेंगे, उसी पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस के ऊपर टारगेट करेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है भाई, रूल ऑफ लॉ कहां से लिया है, ठीक है। कि रूल ऑफ लॉ क्या कहता है? रूल ऑफ लॉ कहता है कि कोई छोटा या कोई बड़ा नहीं है, ठीक है, एवरीवन is equal, law का रूल है वहां पर, ओके, इक्वालिटी है लॉ की, समझ रहे हो। लॉ फॉलो हो, होगा सबके लिए और लॉ सेम होगा। तो idea of rule of law कहां से लिया है हमने? आंसर इसमें क्या हो जाएगा? आंसर इसमें आपका होगा option D, British constitution. British constitution से हमने और भी बहुत सारी चीजें ली हैं, फटाफट से एक बार देखते हैं ब्रिटिश constitution से हमने क्या क्या लिया है। सबसे पहले parliamentary form of government. Parliamentary form of government में आपकी पार्लियामेंट होती है, प्राइम मिनिस्टर होता है, ठीक है, एंड जो हेड होता है that is the president. लेकिन प्रेसिडेंट के पास कुछ, अ, कुछ ऐसी, अ, मतलब पावर नहीं होती, he just is, you know, though he is one of the head, but real powers जो है वो प्राइम मिनिस्टर के पास होंगी। उसके बाद रूल ऑफ लॉ, लेजिस्लेटिव प्रोसीजर, कानून बनाने की प्रतिक्रिया। सिंगल सिटीजनशिप, हमारे देश में सिंगल सिटीजनशिप है। सिंगल सिटीजनशिप का क्या मतलब हो जाता है कि हमारे यहाँ पर कोई हरियाणा का सिटीजन नहीं है, कोई कर्नाटका का सिटीजन नहीं है, कोई आंध्र प्रदेश का सिटीजन नहीं है, सबके सब सिर्फ इंडिया के सिटीजन है, ठीक है। वहीं अगर आप यूएस चले जाओ, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका चले जाओ, यूनाइटेड स्टेट्स में क्या है, ड्यूअल सिटीजनशिप है, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट्स में क्या है, ड्यूअल सिटीजनशिप है। अगर वहां पर कोई न्यूयॉर्क में रहता है तो उसके पास दो सिटीजनशिप है, एक उसके पास सिटीजनशिप है न्यूयॉर्क की और एक सिटीजनशिप है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की। सिमिलरली कोई वॉशिंगटन डीसी में रहता है, एक सिटीजनशिप होगी वॉशिंगटन डीसी की, एक सिटीजनशिप होगी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की। Got the point. Cabinet system, prerogative writs, जो रिट्स आपकी सुप्रीम कोर्ट के पास हैं। उसके बाद parliamentary privileges and bicameralism. Bicameralism यानी कि टू हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट, ठीक है। हमारे पास लोकसभा एंड राज्यसभा है, तो वो भी हमने कहां से लिया है, ब्रिटिश constitution से लिया है। ये सारे के सारे आपने याद करने हैं। देखोगे मेनली जो गवर्नमेंट, जो मेन गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर है, जो सरकार का मेन स्ट्रक्चर है, वो हमने ब्रिटेन से लिया है, ठीक है, क्योंकि Britain is known as the mother of parliamentary form of government. Okay, तो याद कर लो यहीं पर parliamentary government, rule of law, legislative procedure, single citizenship, cabinet system, prerogative writs, parliamentary privileges and bicameralism. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Once again same type of question, पहले था rule of law, then there is procedure established by law. Procedure established by law क्या कहता है कि लॉ में जो प्रोसीजर लिखा हुआ है आपको वही फॉलो करना है, आप ऐसी रैंडमली कुछ भी फॉलो नहीं कर सकते, ठीक है। फॉर एग्जांपल जब हम बात करते हैं कि भाई राइट टू लाइफ की हम बात करते हैं, राइट टू लाइफ की बात करते हैं, तो उसमें भी ये लिखा हुआ है कि जो स्टेट है वो किसी का राइट टू लाइफ वायलेट नहीं कर सकती until and unless there is a the state is following the procedure established by law, ठीक है। सरकार भी तो फांसी की सजा देती है और वो फांसी चढ़ाने की सजा प्रोसीजर के थ्रू दी जाती है, कानून लिखे गए हैं एक। ऑलराइट, तो प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ हमने किससे लिया है, रूल ऑफ लॉ ब्रिटेन से। कई बार ना ये सिमिलर से वर्ड जो है कंफ्यूज कर देते हैं पेपर में, इसीलिए मैंने ये वाला क्वेश्चन भी यहाँ पर डाला है, rule of law, procedure established by law, by law by law दोनों में आ गया ना, तो कंफ्यूज हो जाते हैं हम पेपर में जब हम ऑप्शंस देखते हैं, ठीक है। इसमें तो देखो ब्रिटेन है नहीं कहीं पर भी, तो आप शायद इतने कंफ्यूज ना हो, लेकिन जब एग्जामिनर क्वेश्चन देगा तो वो उसमें ब्रिटेन भी ऑप्शन में डालेगा, जरूर डालेगा, गारंटी है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ हमने कहां से लिया है, जापान से। जापान से सिर्फ हमने एक ही चीज ली है, that is procedure established by law. तो आंसर इस केस में हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा हमने अमेरिकन constitution से नहीं बोरो किया है? देखो फिर से मैं बता रहा हूं आपको, आपने क्वेश्चन को ध्यान से पढ़कर नॉट Taken, correct, not correct, right, wrong, ये सारे इस तरह के जो कीवर्ड्स हैं उनको पहले से मार्क कर लेना है ताकि आपका पेपर में क्वेश्चन गलत ना हो। अब यहाँ पर नॉट लिखा है, यानी कि तीन चीजें ऐसी हैं जो ली हैं अमेरिका से, एक चीज ऐसी है जो नहीं ली। पहला है फंडामेंटल राइट्स, दूसरा है जुडिशियल रिव्यू, तीसरा है directive principles of state policy और चौथा है post of vice president. Factual question है, अगर पढ़ा हुआ है जहां जहां से हमने बोरोइंग्स की हैं तो आप कर सकते हो। देखो इस तरह के क्वेश्चन अभी तक जो हमने पहले दो क्वेश्चन देखे वो डायरेक्ट क्वेश्चन थे कि भाई किस देश से लिया है। जो अब ये थर्ड क्वेश्चन है ये मिक्सचर आ गया, इसमें आपको पता होना चाहिए कि सबका पता होना चाहिए तभी आप बता सकते हो कि कौन सा अमेरिका से नहीं लिया है ना। तो आंसर इसके इसमें क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा option C, directive principles of state policy. ये हमने आयरिश constitution से लिया है। Directive principles of state policy हमने कहां से लिया है, आयरिश constitution से। बाकी की सारी चीज कहां से ली है आपकी, अमेरिकन constitution से। तो अमेरिकन constitution या यूएस constitution से हमने क्या क्या लिया है, fundamental rights, independence of judiciary, ठीक है, हमारे यहाँ पर जुडिशियरी जो है वो एग्जीक्यूटिव या फिर लेजिस्लेचर से बिल्कुल अलग है। जुडिशियल रिव्यू, जो सरकार कानून बनाती है उनको जुडिशियली रिव्यू किया जा सकता है कि क्या वो कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है या नहीं। इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट को अगर हटाना चाहती है पार्लियामेंट तो उसका क्या प्रोसेस है। सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजेस को अगर इंपीच करना है तो उसका क्या प्रोसेस है। पोस्ट ऑफ वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है, तो सारे बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसको आप याद रख लो कि इंपीचमेंट चाहे वो प्रेसिडेंट की है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट की है, चाहे वो हाई कोर्ट की है, तो उसको हटाने का प्रोसेस यूएस constitution से लिया है। जुडिशियरी से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट चीजें ऑलमोस्ट हमने यूएस constitution से ली है, ठीक है। साथ के साथ आप इसको भी याद कर लो, रट्टा लगाना पड़ेगा थोड़ा सा, ओके। चलिए fourth question, statement based question का टाइप, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है, करेक्ट के ऊपर हमने सर्कल लगा लिया। पहला कहता है कि इमरजेंसी के जो प्रोविजंस हैं हमारे constitution में इमरजेंसी लगाई जाती है, जैसे इंदिरा गांधी ने लगाई थी, ठीक है, चाइना के वॉर के टाइम पर लगी थी, इंडिया चाइना वॉर के टाइम पर लगी थी। तो हमने ये जो इमरजेंसी के प्रोविजन है ये हमने वेमार यानी कि जर्मन constitution से लिए हैं, ठीक है। पहला स्टेटमेंट ये कहता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है the provision of suspension of fundamental rights during emergency, आपके जो मौलिक अधिकार हैं, जो फंडामेंटल राइट हैं, वो सस्पेंड हो जाते हैं इमरजेंसी के दौरान। और ये जो प्रोविजन है ये हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया है। देखो अब एग्जामिनर कंफ्यूज किस तरह से करने की कोशिश कर रहा है, दोनों पॉइंट इमरजेंसी से रिलेटेड है, लेकिन दोनों ये कह रहा है कि हमने अलग अलग जगहों से लिए हैं। अब अगर आपने पढ़े हैं तभी आप इसका आंसर कर सकते हो, नहीं तो नहीं कर सकते, ठीक है। करेक्ट हमसे पूछा है कि इनमें से कौन सा सही है, एक पहला सही है, दूसरा सही है, दोनों सही है या कोई भी सही नहीं है। अब आंसर इसका क्या होगा, आंसर होगा इसका आपका option D, none of them is correct, ठीक है, none of them is correct. क्यों? क्योंकि ये उल्टा लिखा हुआ है। जो प्रोविजन ऑफ इमरजेंसी है ये हमने लिया है प्रोविजन ऑफ इमरजेंसी लिया है हमने जीओआई एक्ट 1935 से। और जो हमने सस्पेंशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स का जो प्रोविजन लिया है ये हमने लिया है जर्मन या फिर आप वेमार constitution कह सकते हो, ठीक है। तो उल्टा लिखा हुआ है तो answer none of the above हो जाएगा। अब एक बार दे, आप अगर ध्यान से देखो, okay, give me a second guys, okay चलिए, तो पहले यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट का मैं आपको दिखाना चाहता था, लेकिन कैनेडियन constitution आ गया तो चलो उसको देख लेते हैं। तो कैनेडियन constitution से हमने क्या क्या लिया है, federation with a strong centre, ठीक है। आप सब जानते हो कि हमारे यहाँ पर जो ज़्यादा पावर्स हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास हैं, प्लस हमारे जो फेडरेशन है, जो सेंटर और स्टेट के बीच में हमने पावर्स डिवाइड की हैं, उसमें हमने ज़्यादा इंपॉर्टेंट पावर्स जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को दी हैं, ठीक है। जैसे डिफेंस से रिलेटेड पावर है, एक्सटर्नल अफेयर्स से रिलेटेड पावर है, रेलवे से रिलेटेड पावर है, टेलीकम्युनिकेशन, तो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हमने जितने दिए हैं वो सारे के सारे किसको दे रखे हैं, वो सारे हमने दे रखे हैं सेंटर को, ठीक है। और उसके बाद vesting of residuary powers in the centre, residuary powers ये मैंने आपको already one of the social security की वीडियो में भी समझाया है कि हमारे यहाँ पर सेवन शेड्यूल है, ठीक है। सेवन शेड्यूल में हमने तीन लिस्ट बनाई हुई है। एक लिस्ट है स्टेट लिस्ट, एक है आपकी यूनियन लिस्ट और एक है आपकी कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है। तो यूनियन लिस्ट में हमने वो सब्जेक्ट डाल दिए जिनके ऊपर जो केंद्र सरकार है यानी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो कानून बनाती है। स्टेट लिस्ट में हमने वो सब्जेक्ट डाल दिए जिनके ऊपर राज्य सरकार कानून बनाती है। कॉन्करेंट लिस्ट में हमने वो सब्जेक्ट डाल दिए जिनके ऊपर कौन कानून बनाता है, उनके ऊपर कानून जो है आपके दोनों स्टेट गवर्नमेंट और दोनों सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकते हैं। अब कुछ ऐसे सब्जेक्ट, कुछ ऐसे एरियाज रह जाते हैं जो इन तीनों लिस्ट में कवर नहीं हो रहे, ठीक है। तो वो जो सब्जेक्ट रह जाते हैं वो उनके ऊपर कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? उनके ऊपर कानून बनाने का अधिकार है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। और इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं रेजिडरी पावर्स। ऑलराइट, उसके बाद appointment of state governors by the state centre, state में जो गवर्नर होते हैं उनको अपॉइंट सेंटर करता है, ये भी हमने कनाडा से लिया है। Advisory jurisdiction of the Supreme Court, Supreme Court की एक एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन होती है जिसे the court can advise the president, ये भी हमने कहां से अडॉप्ट किया है? कनाडा से। सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछे जा सकते हैं कि एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन कहां से लिया है, ठीक है, appointment of state governors by centre का प्रोसेस कहां से लिया है, तो सारे के सारे आपको पता होने चाहिए। उसके बाद Weimar constitution, suspension of fundamental rights during emergency, ये हमने वहां से लिया है। अब एक चीज जो हमने यहाँ पर करनी है, जो यहाँ पर मैं गलती से आपको देना भूल गया हूं, वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। हमने बात करनी है ब्रिटेन की, कि सॉरी हमने बात करनी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट की। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से हमने क्या क्या लिया है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमने फेडरल स्कीम हमारी जो है वो कहां से ली है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से ली है, सेंटर स्टेट के बीच में जो सारी बातें हो रही हैं। दूसरा office of governor, office of governor हमने कहां से लिया है? वो भी हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से लिया। अब देखो इन, इन दो चीजों का भी ध्यान रखना है। गवर्नर के ऑफिस का जो सिस्टम है वो हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया है, लेकिन सेंटर गवर्नर को चुन के स्टेट में भेजेगी वो हमने कैनेडियन constitution से लिया है। जुडिशरी, जुडिशरी का जो प्रोसेस है वो हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से लिया है। पब्लिक सर्विस कमीशंस, जैसे आपका UPSC है, UPSC क्या है? एक पब्लिक सर्विस कमीशन है। तो ये जो पब्लिक सर्विस कमीशन वाला जो सिस्टम है जो constitution में हमने डाला है, ये भी हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से लिया है। इमरजेंसी के प्रोविजंस, इमरजेंसी के जो प्रोविजंस हैं वो भी हमने कहां से लिए हैं? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से लिया है। और इमरजेंसी के समय फंडामेंटल राइट सस्पेंड हो जाएंगे, ये हमने कहां से लिया है? वेमार constitution से। उसके बाद जितनी एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेल्स हैं, ठीक है, जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव और ब्यूरोक्रेसी वगैरह की जो एरिया है वो भी हमने कहां से लिया है? वो भी हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया है। तो इसको भी आपने याद कर लेना है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखेंगे। Last question again statement based question है।
तो अब आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। दोबारा से देखो कितना कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। The manner of nomination of the members of Rajya Sabha has been taken from South Africa. Nomination of members of Rajya Sabha हमने साउथ अफ्रीका से लिया है। Manner of election of the members of Rajya Sabha हमने आयरिश constitution से लिया है। Joint sitting of the two houses of parliament Australian constitution से लिया है। अब आपको बताना है इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है। देखो राज्यसभा में मेंबर नॉमिनेट होकर के भी जाते हैं, बारह मेंबर को नॉमिनेट करता है प्रेसिडेंट, राज्यसभा में मेंबर इलेक्ट होकर के भी जाते हैं, ठीक है। तो दोनों आपको कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पर उसने डाल दिया है। और जॉइंट सिटिंग इनकरेक्ट आपको बताना है कौन सा गलत है। तो इस केस में आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी, पहली दो स्टेटमेंट्स गलत हैं, थर्ड स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। हमने जॉइंट सिटिंग का जो सिस्टम है वो ऑस्ट्रेलियन constitution से लिया है, बिल्कुल सही है। पहली दो स्टेटमेंट्स में गलत क्या है, फिर से इंटरचेंज किया हुआ है। Nomination of the members of Rajya Sabha हमने आयरिश constitution से लिया है, ठीक है, और जो आपका election of the members of Rajya Sabha है वो हमने साउथ अफ्रीकन constitution से लिया है, इंटरचेंज हो जाएगा फिर से, ठीक है जी। देखो अब आयरिश constitution से हम पहले ही देख चुके हैं कि directive principles of state policy लिया है, nomination of members of Rajya Sabha लिया है, and method of election of president. देखो अब इंपॉर्टेंट चीज है ये, method of election of president. Impeachment हमने लिया है यूएस से, यूएस से लिया है इंपीचमेंट कि हटाना कैसे है प्रेसिडेंट को, वो यूएस से ले लिया, लेकिन इलेक्ट कैसे करना वो आयरलैंड से लिया है, आयरिश constitution से लिया है। तो कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी, याद कर लेना इसको। साउथ अफ्रीकन constitution से क्या क्या लिया है कि आपके constitution को अमेंड कैसे किया जाएगा, अमेंडमेंट, अमेंडमेंट पास होती है ना constitution के अंदर, तो अमेंड कैसे करना है constitution को, उसका सिस्टम साउथ अफ्रीका से लिया है। और रा-, राज्यसभा में मेंबर्स को इलेक्ट कैसे करना है वो साउथ अफ्रीका से लिया है। नॉमिनेट कैसे करना है आयरिश constitution, इलेक्ट कैसे करना है साउथ अफ्रीकन constitution, याद रखना है। ऑस्ट्रेलियन constitution से क्या क्या लिया है, कॉन्कुरेंट लिस्ट, एक सेंट्रल लिस्ट है, एक स्टेट लिस्ट है, एक कॉन्कुरेंट लिस्ट है। तो कॉन्कुरेंट लिस्ट कहां से लिया है, ऑस्ट्रेलिया से। Freedom of trade, commerce and intercourse, पूरे देश में फ्रीडम ऑफ ट्रेड है, कॉमर्स है, ये कहां से लिया है, ऑस्ट्रेलियन constitution से। And joint sitting of the two houses of parliament, ये भी हमने कहां से लिया है, ऑस्ट्रेलियन constitution से। Okay, Canadian constitution already cover कर चुके हैं। सोवियत constitution यानी कि यूएसएसआर जो रशिया है अभी, वहां से हमने क्या लिया है, फंडामेंटल ड्यूटीज हमने ली हैं अपनी आर्टिकल 51 ए, ठीक है। आर्टिकल 51 ए में आपकी जो है फंडामेंटल ड्यूटीज लिखी हैं। And the ideal of justice, ठीक है, जो जस्टिस, अगर आप अपना प्रियम्बल फॉलो करते हो, प्रियम्बल पढ़ते हो, तो प्रियम्बल में जस्टिस का आइडिया है and it is talking about the social, economic and political justice. तो ये जो कंसेप्ट है ये हमने कहां से लिया है, सोवियत constitution से। फ्रेंच constitution से हमने क्या लिया है, रिपब्लिक, ठीक है। अगर आप फिर से प्रियम्बल के ऊपर जाते हो, we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist democratic republic, तो रिपब्लिक का idea, idea of liberty, equality and fraternity. आपके constitution में जैसे जस्टिस हमने रशिया से लिया है, जस्टिस के बाद तीन और हैं, इक्वालिटी, लिबर्टी एंड फ्रेटर्निटी, ये हमने कहां से लिया है, फ्रांस से। टोटल चार एलिमेंट हैं, अ, प्रियम्बल में, जस्टिस, ठीक है, लिबर्टी, equality and fraternity. तो जस्टिस कहां से लिया है? रशिया से। लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी लिया है फ्रांस से, याद रखना है इनको, ठीक है। चलिए, so all right guys, this was it. I hope आपने याद कर लिया होगा। अगर बोरोइंग फ्रॉम द constitution से क्वेश्चन आता है और आपने ये वीडियो देख लिया, अच्छे से लर्न कर लिया, आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा, 200% मेरी गारंटी है, ठीक है। चलिए बाकी क्वेश्चंस में करेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye. बाकी की प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन के ऊपर है तो वो जरूर देख लीजिएगा, काफी हेल्पफुल रहेंगी। सी या।